नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी ज़रूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेगी। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बृहस्पतिवार व्रत के बारे में कि बृहस्पतिवार व्रत का क्या महत्व है, इस व्रत को करने से क्या फल मिलता है, यह व्रत आपको कब शुरू करना चाहिए और कितनी संख्या में आपको यह व्रत रखना चाहिए। हम सभी जानते हैं कि बृहस्पतिवार व्रत में केले के पेड़ का पूजन करना चाहिए। यदि आपको केले का पेड़ ना मिले तो आप किस प्रकार अपना पूजन संपन्न करें। साथ ही हम इस वीडियो में जानेंगे कि बृहस्पतिवार व्रत के दौरान आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए और इस दिन क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, कौन से ऐसे काम हैं जो इस दिन निषेध हैं। इसके अलावा आप बृहस्पतिवार की संपूर्ण और आसान पूजा विधि के बारे में जानेंगे और बृहस्पतिवार का उद्यापन किस प्रकार करना चाहिए, इन सभी विषयों में आप इस वीडियो में डिटेल में जानेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, गुरुवार यानी बृहस्पतिवार के दिन भगवान विष्णु और देवगुरु बृहस्पति की पूजा का विधान है। इसके साथ ही इस दिन केले के वृक्ष की पूजा भी की जाती है। बहुत से लोग इस दिन व्रत रखते हैं या व्रत शुरू करना चाहते हैं, तो इस वीडियो में आपको संपूर्ण और सटीक जानकारी प्राप्त होगी। माना जाता है कि इस व्रत को करने से सभी मनोकामनाओं की पूर्ति हो जाती है। खासकर कुंवारी लड़कियों के लिए यह व्रत विशेष फलदायी माना गया है। जिन लड़के लड़कियों के विवाह में रुकावटें आ रही हैं, रिश्ता तय होते होते रह जाता है, वह इस व्रत को जरूर करें। इस व्रत को करने से शीघ्र ही विवाह तय हो जाता है। और जिन लोगों के संतान नहीं है तो उनके लिए भी बृहस्पतिवार का व्रत बहुत ही शुभ है। इस व्रत के फल से उन्हें शीघ्र संतान की प्राप्ति होती है। और जिन लोगों की कुंडली में बृहस्पति ग्रह कमजोर है, उन लोगों के लिए भी यह व्रत विशेष फलदायी माना गया है। तो चलिए जानते हैं कि बृहस्पतिवार के कितने व्रत रखने चाहिए। तो आपको बता दें कि 16 गुरुवार तक लगातार व्रत करना चाहिए और 17वें गुरुवार को इस व्रत का उद्यापन करना चाहिए। पुरुष यह व्रत लगातार 16 गुरुवार तक कर सकते हैं, परंतु महिलाएं या लड़कियों के लिए लगातार 16 गुरुवार व्रत करना मुश्किल हो जाता है। इस बीच पीरियड आ जाए तो आप यह व्रत ना करें। आप यह व्रत तभी करें जब आपको पूजा करनी हो, जब आप पूजा कर सकें तभी आप यह व्रत करें। अब हम बात करेंगे कि गुरुवार का व्रत आप कब शुरू करें। तो जान लीजिए, पूस या पौष के महीने को छोड़कर आप कभी भी यह व्रत शुरू कर सकते हैं। पौष का महीना अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार दिसंबर या जनवरी में आता है। बाकी आप इस व्रत को किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष के पहले गुरुवार से शुरू कर सकते हैं। आपको बता दें कि किसी भी नए काम और नया व्रत शुरू करने के लिए शुक्ल पक्ष बहुत ही शुभ माना जाता है।
अब आपको गुरुवार व्रत करने के लिए क्या विधि करनी चाहिए ये बता देती हूँ। आपको बहुत ही कम सामान चाहिए जिससे कि आप गुरुवार का व्रत कर सकें। इस व्रत को रखने के लिए चने की दाल, गुड़, हल्दी, चंदन, थोड़े से केले, एक गाय के गोबर का उपला, हवन इत्यादि सामग्रियों की ज़रूरत पड़ती है। इसी के साथ भगवान विष्णु की फ़ोटो या मूर्ति जो भी आपके घर में हो, साथ ही केले का पेड़ घर में हो या आसपास कहीं किसी मंदिर में लगा हो तो अच्छा है। अब व्रत वाले दिन सुबह उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान आदि करें और इस दिन खासकर पीले वस्त्र पहनें और पूजा के लिए पीले आसन का ही प्रयोग करें। आप पीले रंग का कोई ऊनी वस्त्र या कोई कंबल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और यदि आपके पास केले का पेड़ नहीं है, यदि आपने घर में गमले में लगाया है तो बहुत अच्छा है। और यदि आपके पास या अगल-बगल कहीं भी केले का पेड़ नहीं है तो आप इस स्थिति में भगवान बृहस्पति देव की ऐसी फ़ोटो घर लाएं जिसमें केले का पेड़ बना हो। इस तरह की स्पेशल फ़ोटो मार्केट में मिलती है। आप उसी फ़ोटो को लाकर उसी के सामने बैठकर अपनी पूजा संपन्न करें। अब आप भगवान की फ़ोटो को साफ करें और यदि केले के पेड़ के सामने बैठकर पूजा करनी है तो पेड़ के आसपास साफ करें। अब सबसे पहले व्रत का संकल्प लें। इसके लिए आप अपने हाथों में थोड़ा सा चावल और पीले फूल लेकर सोलह गुरुवार के व्रत का संकल्प लें और जिस खास मनोकामना के लिए आप यह व्रत शुरू करना चाहते हैं उसे भगवान से कहें और पुष्प और चावल भगवान को अर्पित कर दें। अब भगवान को छोटा सा पीले रंग का वस्त्र भी जरूर अर्पित करें। आप इस वस्त्र को केले के पेड़ पर भी चढ़ाएं। अब एक लोटे में जल रख लें, उसमें थोड़ी सी हल्दी डालकर विष्णु भगवान या केले के पेड़ की जड़ को स्नान कराएं। अब आप उस लोटे में गुड़ एवं चने की दाल डालकर रख लीजिए। अगर आप केले के पेड़ की पूजा कर रहे हैं तो उसी पे जल का यह मिश्रण चढ़ा दीजिए और अगर विष्णु जी की पूजा कर रहे हैं तो इस जल को पूजा करने के बाद केले के पेड़ पर चढ़ा दें। अब भगवान विष्णु को हल्दी या चंदन का तिलक लगाएं और हल्दी से रंगे हुए पीले चावल भी जरूर चढ़ाएं और साथ ही केले का भोग लगाएं और घी का दीपक जलाकर बृहस्पतिवार व्रत की कथा पढ़ें। कथा के बाद हवन की तैयारी करें। इसके लिए एक उपला लें, उसे गर्म करके उस पर घी डालें और जैसे ही अग्नि प्रज्वलित हो जाए उसमें हवन सामग्री की आहुति दें और साथ ही गुड़ चने भी डालें और पाँच, सात या ग्यारह बार ओम गुरु गुरुवे नमः मंत्र का जाप करें। आप इस मंत्र के अलावा ओम नमो नारायणाय या ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप भी कर सकते हैं। अब हवन पूरा होने के बाद भगवान विष्णु और बृहस्पति देवता जी की आरती करें और अंत में भगवान से क्षमा याचना करके अपनी मनोकामना जरूर कहें। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि गुरुवार के दिन आपको कौन से काम नहीं करने चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे काम हैं जो गुरुवार के दिन कतई नहीं करने चाहिए। बृहस्पतिवार को बाल धोना, बाल काटना, सेविंग करना, तथा नाखून भी नहीं काटने चाहिए। इन सब काम को बृहस्पतिवार के दिन भूल कर भी नहीं करना चाहिए, वरना बृहस्पति देव नाराज हो सकते हैं। गुरुवार के दिन कपड़े धोना, पोछा लगाने की भी मनाही है। इस दिन घर के कबाड़ को घर के बाहर नहीं निकालना चाहिए। इस दिन जो व्रती हैं उसे पूजा में भगवान को जो भी फल चढ़ाया हो उसे दान कर देना चाहिए, स्वयं तो बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। अब हम बात करेंगे कि इस दिन आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। गुरुवार के व्रत में बिना नमक का पीला भोजन करना चाहिए। विष्णु भगवान के इस व्रत में बेसन से बनी चीज़ें जैसे हलवा, पूड़ी, पकौड़े आदि खाया जाता है। ध्यान रखें कि इस दिन बिना नमक का पीला भोजन ही करना चाहिए। साथ ही बृहस्पतिवार के दिन पीली वस्तुओं का फलाहार भी करना चाहिए। इसमें पीले रंग के फल जैसे पपीता, पीले रंग के लड्डू आदि भी ग्रहण कर सकते हैं। बस ध्यान रखें कि इस दिन केले के फल का सेवन वर्जित है। साथ ही लाल रंग के फलों का सेवन भी नहीं करना चाहिए। इस दिन खट्टी चीज़ों का सेवन भी नहीं करना चाहिए और ना ही खट्टे फलों का सेवन करना चाहिए, जैसे अनानास वगैरह। इस व्रत में दिन के समय तो फलाहार करें, मीठी चीज़ें खाएं, लेकिन शाम को एक समय पीला अनाज ग्रहण करना चाहिए। इसी में आपने जो पूजा में चने की दाल और गुड़ का भोग लगाया है वह भी जरूर ग्रहण करें। इसके साथ ही पूजा के बाद दान करने का भी विशेष महत्व होता है। इस दिन आप बृहस्पति ग्रह से संबंधित जैसे पीली चीज़ों का दान करना चाहिए। इस दिन पीले पुष्प, पीला वस्त्र, शक्कर, चने की दाल, हल्दी, ताज़े फल, नमक, सोना या कांसे आदि का दान करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है और साथ ही बृहस्पति ग्रह भी मजबूत होता है। इसके अलावा इस दिन कोई गाय मिले तो उसे भी गुड़ व चने की दाल को आटे के लोई में रखकर जरूर खिलाएं। इससे आपको व्रत का पूरा फल मिलता है। अब दोस्तों, इस प्रकार से विधि पूर्वक व्रत करते हुए जब सोलह गुरुवार हो जाएं, तब सत्रहवें गुरुवार को इसका उद्यापन करना चाहिए। इसके लिए आपको एक दिन पहले बस पांच चीज़ें घर लानी हैं। इन चीज़ों को आप अपनी इच्छा के अनुसार घर में लाकर रख लें। जैसे कोई भी चीज़ आप अपने अनुसार ढाई सौ ग्राम भी ले सकते हैं या एक किलो भी ले सकते हैं। ये आप अपने बजट के अनुसार और इच्छा के अनुसार ही करें। बस आपको यह बात ध्यान में रखनी है कि यह सभी चीज़ें मिलाकर सवा पाव से ज़्यादा होनी चाहिए। आपको इतना भोग या दान करना ही चाहिए। इन पांच चीज़ों में आप चने की दाल, गुड़, हल्दी, केले और सवा मीटर पीला कपड़ा, इन पांचों चीज़ों को आप उद्यापन करने से एक दिन पहले ही घर ला के रख लें और साथ ही अपनी इच्छा के अनुसार दक्षिणा भी रखें।
आप एक सौ एक रुपये भी रख सकते हैं या इक्यावन रुपये रख सकते हैं या इक्कीस या ग्यारह रुपये भी रख सकते हैं, यह आपकी इच्छा के अनुसार है। और फिर गुरुवार की सुबह विधि पूर्वक पूजा करिए और भगवान से कहिए कि जो आपने व्रत का संकल्प लिया है वह आपने पूरा किया है और वो अपनी कृपा दृष्टि बना कर रखें और आप आज इस व्रत का उद्यापन कर रहे हैं। और फिर इन सभी चीज़ों को आप भगवान विष्णु को और बृहस्पति देवता को अर्पित करिए और फिर पूजा करने के बाद किसी योग्य ब्राह्मण को दान में देकर उनका आशीर्वाद जरूर प्राप्त करें। इस तरह से बृहस्पतिवार के व्रत का बहुत ही शुभ फल प्राप्त होता है। बस व्रत करते समय मन में विश्वास जरूर होना चाहिए, तभी आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी होगी और आपको मनचाहा फल प्राप्त होगा। तो दोस्तों, इस सरल विधि से आप बृहस्पति देव का व्रत जरूर करें, इससे आपको इच्छित फल की प्राप्ति जरूर होगी। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अवश्य बताएं और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।